बच्चों बात करते हैं about the issue of debentures with terms of redemption, यानी कि debentures को जब इशू किया जाता है इस बात को ध्यान में रखते हुए कि उनका redemption कैसे किया जाएगा, तो ये टॉपिक कहलाता है issue of debentures with terms of their redemption. क्योंकि डिबेंचर जो है वो एक लोन है और लोन जो है वो लौटाना भी पड़ता है, तो लोन को लेते समय उसको कैसे लौटाया जाएगा इस बात को ध्यान में रखते हुए उसकी आपको एंट्री करनी है। तो यहाँ मैं बता दूं बच्चों कि जो debentures हैं वो इशू तो तीन तरह से किए जा सकते हैं, पार पे, प्रीमियम पे और डिस्काउंट पे भी। लेकिन उनका redemption जो है या तो पार पे किया जा सकता है या फिर प्रीमियम पे किया जा सकता है, बट not in discount. तो उसके हिसाब से ओवरऑल यहाँ पर छः केसेस होते हैं for the issue of debentures. आइए हम सभी केसेस को डिस्कस करते हैं वन बाय वन। सबसे पहले केस के बारे में बात करें तो ये केस है बच्चों issue at par redeemable at par, यानी डिबेंचर इशू भी पार पे हुए हैं और उनको रिडीम भी पार पे ही किया जाएगा। तो सबसे पहली एंट्री जो बनाई जाती है, ये मानते हुए कि हम सारा पैसा इकट्ठा ही ले लेंगे ऑफ the debentures, तो पहली एंट्री बनाई जाएगी bank account debit to debentures application and allotment account. For example company ने हज़ार डिबेंचर इशू किए और हर डिबेंचर जो है वो सौ रुपये का है, तो ये जो एंट्री बनाई जाएगी हज़ार इंटू सौ यानी एक लाख से बनाई जाएगी। ठीक है बच्चों। और जब ये debentures लोगों को अलॉट किए जाते हैं, ये तो एंट्री सिर्फ पैसा लेने की है, और जब इन debentures को आप लोगों को अलॉट करोगे, फिलहाल यह मान के चलेगा कि हम फुल सब्सक्रिप्शन ऑफ डिबेंचर के बारे में बात कर रहे हैं, ना ही अंडर सब्सक्रिप्शन के ना ही ओवर सब्सक्रिप्शन के। तो ऐसे में ये debentures का पैसा जो है, जो अभी एप्लीकेशन में पड़ा हुआ है, उसको अलॉटमेंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। ये एंट्री थी पैसा लेने की from the applicants of debentures, जो डिबेंचर मिलने के बाद बन जाएंगे डिबेंचर होल्डर्स। और जब उनको डिबेंचर अलॉट कर दिया जाएगा तो ये एप्लीकेशन का पैसा debentures अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा और एंट्री बनेगी debentures application and allotment account debit to X percent debentures account. आपको क्वेश्चन में जितने ही परसेंटेज डिबेंचर लिखा होगा आप वो लिख दीजिएगा।
चैप्टर फिफ्टीन जो आपने सुन ली है वाटर वाला वाटर साइकिल।
जैसे यहाँ पर हमने एक लाख रुपए लिए थे लोगों से, तो वही एक लाख debentures में ट्रांसफर हो जाएँगे from debenture application and allotment account to debentures account. ये पैसा रिसीव करने की एंट्री, ये उस पैसे को debentures अकाउंट में ट्रांसफर करने की एंट्री। तो this was the first case जहाँ पर debentures इशू भी पार पे हुए थे और उनका redemption यानी रिपेमेंट भी पार पे होगा जब भी फ्यूचर में उनको रिडीम किया जाएगा। क्लियर बच्चों? अब बात कर लेते हैं बच्चों सेकंड केस की, जहाँ पर डिबेंचर इशू तो डिस्काउंट पे हुए हैं मगर रिडीम अब भी उन्हें पार पे ही किया जाएगा, यानी जब भी लौटाए जाएँगे तो डिबेंचर की फेस वैल्यू ही डिबेंचर होल्डर्स को लौटाई जाएगी। अब शेयर्स तो डिस्काउंट पे इशू हो नहीं सकते, मगर debentures can be issued at discount as also. तो अगर debentures को डिस्काउंट पे इशू किया जाता है तो क्या जनरल एंट्री बनाई जाती है वो देख लेते हैं। एप्लीकेशन मनी मिलने की एंट्री तो सेम ही रहेगी, जो फर्क आएगा वो अमाउंट में आएगा बच्चों। तो पहली एंट्री तो यही बनेगी, bank account debit to debentures application and allotment account. ठीक है बच्चों, अब उसी एग्जांपल को लेते हैं कि कंपनी ने डिबेंचर इशू किए थे हजार, फेस वैल्यू उनकी सौ रुपये थी, मगर उनको फाइव परसेंट डिस्काउंट पे इशू किया गया। तो आप यहाँ पे हजार को सौ से इंटना इंटू करके नाइन्टी फाइव से इंटू करिए, मतलब नाइन्टी फाइव से मल्टीप्लाई करिए, तो नाइन्टी फाइव थाउजेंड से एंट्री बनेगी जितना पैसा आपने लिया होगा लोगों से। फेस वैल्यू जरूर सौ रुपये है पर डिबेंचर, लेकिन क्योंकि इनको debentures को फाइव परसेंट डिस्काउंट पे इशू किया गया है, फॉर एग्जाम्पल फाइव परसेंट डिस्काउंट लिया मैंने, तो आप लोगों से एक्चुअल में नाइन्टी फाइव रुपीज़ ले रहे हो। दैट्स वाई जो एंट्री बनाई जाएगी वो नाइन्टी फाइव थाउजेंड से बनेगी, ना कि पूरे एक लाख से। सही है बच्चों? और जब debentures अलॉट कर दिए जाएँगे टू द डिबेंचर होल्डर्स या to the applicants of these debentures, तो एंट्री कुछ इस तरह से बनाई जाएगी,
इसके एवेपोरेशन
debentures application
evaporation.
and allotment account debit डिस्काउंट को भी डेबिट करिएगा, discount on issue
एटमॉस्फेयर वही होता है।
of debentures account debit
Condensation,
to X percent debentures
transpiration.
account. अब इसके अमाउंट कैसे कैसे भरे जाएँगे वो समझ लीजिए बच्चों। यहाँ तो आप वही 95,000 लिखोगे जो ऊपर लिए थे आपने। डिस्काउंट में जितना डिस्काउंट आपको ओवरऑल अलाउ करना पड़ा, यानी पाँच रुपये पर डिबेंचर और टोटल डिबेंचर थे थाउजेंड, तो फाइव थाउजेंड यहाँ पे डाल दीजिएगा। और डिबेंचर में पूरी फेस वैल्यू जाएगी ऑफ these debentures जो कि हंड्रेड है, तो पूरा एक लाख आपको यहाँ डालना पड़ेगा। क्लियर है बात बच्चों? तो पहली एंट्री में कोई फर्क नहीं पड़ा, अमाउंट में फर्क जरूर पड़ गया, क्योंकि आप पूरा हंड्रेड रुपीज़ नहीं ले रहे, नाइन्टी फाइव ले रहे हो, तो जितना ले रहे हो उतने से ही एंट्री बनाएँगे। वही अमाउंट अगली एंट्री में डेबिट हो जाएगा जितने अमाउंट से एप्लीकेशन को क्रेडिट किया था। जितना डिस्काउंट दिया वो डिस्काउंट में आ जाएगा और पूरी फेस वैल्यू जो है वो debentures में जाएगी। अब क्योंकि डिबेंचर अभी रिडीम प्रीमियम पे ही पार पे ही हो रहे हैं, not at premium, तो हमें फिलहाल और कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना है। ठीक है, एक्स्ट्रा कब करना पड़ेगा? जब डिबेंचर का redemption प्रीमियम पे होगा, not at par. ठीक है, जब redemption पार पे हो रहा होता है तो हमें कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना होता, बस इशू कैसे हो रहा है उस बात का ध्यान रखना होता है। और आपने ये चीज़ नोटिस भी कर ली होगी, चाहे डिबेंचर पार पे इशू हो, चाहे प्रीमियम पे इशू हो, चाहे डिस्काउंट पे, पहली एंट्री में कोई चेंज नहीं आएगा। तो ये दूसरा केस था हमारा जहाँ डिबेंचर इशू तो हुए थे डिस्काउंट पे, मगर रिडीम होंगे पार पे। अब तीसरे केस में के बारे में बात करेंगे जहाँ डिबेंचर इशू तो होंगे प्रीमियम पे, मगर उनका redemption किया जाएगा पार पे ही। तो जब debentures का इशू प्रीमियम पे किया जाता है, यानी कंपनी एक्स्ट्रा पैसा ले रही है, in addition the face value वो कुछ पैसा एक्स्ट्रा भी लेगी from the share debenture holders या from the applicants of these debentures. ठीक है, तो आप जानते हैं जो पहली एंट्री होती है उसमें कोई चेंज नहीं आएगा, उसके अमाउंट में चेंज आएगा। फॉर एग्जाम्पल, कंपनी ने ये हजार डिबेंचर इशू किए हैं at a premium of ten percent, तो डिबेंचर सौ रुपये का ही है, मगर टेन परसेंट प्रीमियम एक्स्ट्रा दिया जा रहा है, तो उनका इशू प्राइस हो गया एक सौ दस रुपये। तो जो पहली एंट्री आप बनाएँगे वो बनाएँगे bank account debit to debentures application and allotment account. ठीक है बच्चों, डिबेंचर सपोज हजार ही हैं और इनको टेन परसेंट प्रीमियम पे इशू किया गया है, तो इशू प्राइस एक सौ दस हो गया। जितना पैसा आप ले रहे हो पहले एंट्री उसके हिसाब से बनाई जाती है, तो ये एक लाख दस हजार हो जाएगा अमाउंट। सही है बच्चों। और जब debentures लोगों को अलॉट किया जाएगा तो कैसे कैसे एंट्री बनेगी और क्या क्या अमाउंट भरे जाएंगे वो देख लीजिए। Debentures application and allotment account debit to X percent debentures account.
Mummy मैं कह रहा हूँ घर पे करूँगा मैं तीसरा पढ़ूंगा ये तो बिल्कुल भी नहीं
अब यहाँ तो वो पूरा हंड्रेड एंड टेन के हिसाब से एंट्री की जाएगी, जितने अमाउंट से debenture application allotment account credit किया गया था उतने से वो डेबिट हो जाएगा। लेकिन debentures में केवल फेस वैल्यू जितना पैसा ही जाएगा, जो कि रुपीज हंड्रेड पर डिबेंचर था, और जो पैसा एक्स्ट्रा लिया है by the company from the debenture holders उसको सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा।
हाँ मैम, जो ब्लैक ब्लैक टिक्की होती है ना वो ही
यानी कि जो टेन रुपीज एक्स्ट्रा लिए गए हैं वो सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट में या सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। एंड क्योंकि redemption यहाँ भी अभी पार पे ही हो रहा है
सेवेंटी फाइव।
तो कुछ और एक्स्ट्रा करने की जरूरत नहीं है। तो आपने तीन केसेस अभी देख लिए जहां पे debentures पार पे इशू हो रहे थे, प्रीमियम पे इशू हो रहे थे या डिस्काउंट पे इशू हो रहे थे। पहली एंट्री आपकी debentures के इशू प्राइस से बनाई जाती है, एंट्री सेम ही रहती है। अब ये जो इशू प्राइस है, डिबेंचर का जो इशू प्राइस है, ये फेस वैल्यू के बराबर होगा जब इशू पार पे हुआ है। याद रखिए बच्चों, इशू पार पे हुआ है, ठीक है। और यही issue price face value plus security premium हो जाएगा, सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व भी आप कह सकते हैं, अगर डिबेंचर का इशू प्रीमियम पे हुआ है। और यही issue price Face value minus discount हो जाएगा जब debentures का इशू डिस्काउंट पे हुआ है। सही है बच्चों, जो पहली एंट्री है, जो बैंक टू एप्लीकेशन आप बनाते हैं, बैंक डेबिट करते हैं और एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट क्रेडिट करते हैं, उसमें हमेशा आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो अमाउंट भरा जाएगा वो इशू प्राइस के हिसाब से भरा जाएगा। ठीक है, इस बात को जरूर ध्यान रखिएगा। और एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा, जब आप debentures अलॉट कर देते हैं लोगों को, तो debentures में जो भी आपका जो भी एक्स परसेंट debentures होगा, six percent, eight percent, ten percent जो भी क्वेश्चन में गिवन होगा, उस debentures में केवल और केवल face value of the debenture जाती है, number of debentures into face value. यानी कोई पैसा एक्स्ट्रा लिया है तो सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व में क्रेडिट कर दिया जाएगा, कम लिया है तो डिस्काउंट में डेबिट कर दिया जाएगा। ठीक है, इन बातों का ध्यान रखिए, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी इन शुरू के तीन केसेस में अमाउंट फिल करने में। ठीक है बच्चों, आइए बच्चों अब उस केस के बारे में बात कर लेते हैं जहाँ debentures का इशू तो पार पे हो रहा है मगर उनका redemption जो है वो प्रीमियम पे किया जाएगा। ये हमारा चौथा केस है। डिबेंचर इशू तो पार पे ही हुए हैं मगर redemption इस बार प्रीमियम पे होने जा रहा है। ठीक है, यानी आप ले तो रहे हो लोगों से सपोज सौ रुपए ही, मगर लौटाओगे सौ से ज्यादा। फॉर एग्जाम्पल एक सौ पांच रुपए आपको लौटाने हैं इन द फ्यूचर, तो जितना एक्स्ट्रा लौटाना है वो आपके लिए एक लॉस हो जाएगा इन द फ्यूचर, क्योंकि ले आप कम रहे हो, लौटा ज़्यादा रहे हो, और ये जो ज़्यादा लौटा रहे हो वो इंटरेस्ट के अलावा ज़्यादा है। ये पाँच रुपये कोई इंटरेस्ट के नहीं है, इंटरेस्ट तो आपको अलग से देना ही देना होगा ऑन these debentures. ये तो इंटरेस्ट के अलावा आपको पाँच रुपये एक्स्ट्रा देने हैं, दैट्स वाई इसको लॉस कंसिडर किया जाता है। ठीक है, और एक सेपरेट लायबिलिटी का अकाउंट खोलना होता है जिसका नाम होता है premium on redemption of debentures account. ये शुरू के तीन केस में क्योंकि आप redemption पार पे कर रहे थे तो ऐसी कोई लॉस की बात थी ही नहीं, कोई ऐसे ही एक एडिशनल लायबिलिटी की बात थी ही नहीं अदर देन डिबेंचर। मगर क्योंकि redemption प्रीमियम पे हो रहा है तो यहाँ पर लॉस का भी नाम आएगा and premium on redemption of debenture का भी नाम आएगा। अब वो कौन सी एंट्री में आएगा, रिसीविंग वाली एंट्री में या जब पैसे को debentures अकाउंट में ट्रांसफर किया जाता है उस वाली एंट्री में, वो देखते हैं बच्चों। ठीक है, तो आपकी पहली एंट्री उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा इस केस में भी।
और पहली एंट्री तो आप जानते हैं डिबेंचर के इशू प्राइस के हिसाब से की जाती है, तो पहली एंट्री तो यही बनेगी बच्चों, bank account debit to debentures application and allotment account. अब पहली एंट्री तो डिबेंचर इशू कैसे हो रहा है उसके हिसाब से बनाई जाती है, और डिबेंचर इशू तो पार पे ही हो रहा है, तो ये तो हजार इंटू सौ से ही बनाई जाएगी, ना कम ना ज्यादा। ठीक है, सेकेंड एंट्री में भी आपको ये काम तो करना ही करना है, debentures application and allotment account debit to X percent debentures account, ये तो लिखना ही लिखना है बच्चों आपको। और यहाँ भी सौ रुपये ही जाएँगे debentures के, जो उसकी फेस वैल्यू है, ना कम या ना, ना ज़्यादा। और यहाँ भी सौ ही गए थे एप्लीकेशन में भी, है ना। अब क्योंकि redemption प्रीमियम पे हो रहा है, और जब भी redemption प्रीमियम पे होगा तो आपके लिए लॉस है एक, क्योंकि जितना पैसा हमें एक्स्ट्रा लौटाना पड़ेगा that is a loss for the company. और एज पर प्रूडेंस कंसेप्ट किसी भी फ्यूचर लॉस को आपको प्रेजेंट में ही रिकॉर्ड करना होता है। ठीक है, तो एक लॉस का नाम आएगा आपका एक्स्ट्रा डेबिट साइड में, यहाँ पर लिखेंगे हम उसको। और एक जो नई लायबिलिटी बढ़ रही है प्रीमियम redemption debentures, एक नाम उसका आएगा। तो डेबिट में एक नाम आएगा loss on issue of debentures account, इसको भी डेबिट करिएगा। जितने डिबेंचर हैं और जितना रुपए का लॉस हो रहा है, पाँच रुपए का लॉस हो रहा है आपको, वो डेबिट कर दिया आपने। और जिस लायबिलिटी की वजह से लॉस हो रहा है उसको क्रेडिट कर देंगे to premium on redemption of debentures account. इसमें भी वो हजार इंटू पाँच जितना आपका लायबिलिटी बढ़ रही है वो लिख दिया जाएगा। तो this was the case number four, जहाँ पर आपने डिबेंचर इशू तो पार पे किया था बट उनका redemption प्रीमियम पे होना है, एंड क्योंकि उनका redemption प्रीमियम पे होना है तो वो आपके लिए एक लॉस है और साथ साथ एक एडिशनल लायबिलिटी भी है। लॉस बढ़ता है तो डेबिट होता है और लायबिलिटी बढ़ती है तो क्रेडिट होता है। उसी लॉजिक को फॉलो करते हुए उनके अमाउंट आ जाएँगे। फिलहाल यहाँ दोनों अमाउंट सेम है क्योंकि जितना लॉस हुआ है उतना ही एडिशनल लायबिलिटी है। ठीक है बच्चों, that's why.
This was case number four. बात करते हैं केस नंबर फाइव की, और इसको आप इंपॉर्टेंट केस भी काउंट कर सकते हैं। इस केस के से जुड़ा हुआ क्वेश्चन आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं बच्चों। ठीक है बच्चों, अब केस नंबर फाइव क्या है कि आपने डिबेंचर को इशू तो किया है डिस्काउंट पे और रिडीम होगा वो प्रीमियम पे। तो यहाँ भी क्योंकि रिडीम प्रीमियम पे होगा तो वो दो नाम जो अपने पिछली एंट्रीज में लिखे थे, सेकंड, पिछले केस में जो सेकंड एंट्री में लिखे थे वो नाम अब भी आएंगे। और यहाँ पर एक और ख़ास बात ध्यान रखिएगा बच्चों कि डिस्काउंट भी अपने आप में एक लॉस होता है। ठीक है, तो अब इस आ, को उसी लॉस के अंदर क्लब करके लिख दीजिए, चाहे ओपन करेंगे या फिर आप अलग से भी डिस्काउंट को डेबिट कर सकते हैं इन द सेकेंड एंट्री। तो सपोज कंपनी ने डिबेंचर इशू किए थे दस परसेंट डिस्काउंट पे, यानी आप लोगों से लोगे केवल नाइन्टी रुपीज और लौटाओगे एक सौ पाँच रुपये, यानी डिबेंचर की फेस वैल्यू जो हंड्रेड है आपने उसे इशू तो किया है रुपीज़ नाइन्टी का और से लौटाओगे आप एक सौ पाँच रुपये, तो पाँच रुपये तो एक्स्ट्रा लाइबिलिटी जो जनरेट हो रही है आपकी वो लॉस हो गया, और दस रुपये का लॉस वो डिस्काउंट भी हो गया जो आप कम ले रहे हो आज फेस वैल्यू से। तो कुल मिला के आपका लॉस बढ़कर हो गया पंद्रह रुपये। ठीक है बच्चों, लेकिन पहली एंट्री पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जो फर्क पड़ना उसके अमाउंट पे पड़ेगा। और पहली एंट्री तो जितने प्राइस पे आप इशू कर रहे हो डिबेंचर को उस प्राइस से लिखी जाती है, करी जाती है, that is with the issue price of a debenture. तो पहली एंट्री में तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा बच्चों, ये तो यही बन रही है, bank account debit to debentures application and allotment account. माना हजार debentures थे और डिबेंचर का इशू प्राइस फिलहाल नाइन्टी है, फेस वैल्यू में से डिस्काउंट हटा के। तो पहली एंट्री तो बच्चों ये बन गई हमारी। ठीक है, now have a look at the second entry, वो कैसे बनेगी। Debentures एप्लीकेशन का नाम तो आना ही आना है डेबिट में, क्रेडिट में debentures का नाम आना ही आना है, यहाँ तो नाइन्टी रुपीज़ ही लिखे जाएंगे, थाउजेंड इंटू नाइन्टी लिख दीजिएगा यहाँ पे, वही वाला जो यहाँ लिखा था। यहाँ पे थाउजेंड इंटू हंड्रेड ही आना है, ना एक पैसा कम ना एक पैसा ज़्यादा। Debentures में हमेशा डिबेंचर की फेस वैल्यू लिखी जानी है, इस बात को याद रखिएगा। अब डेबिट में आप चाहें तो डिस्काउंट को और लॉस को दोनों अकाउंट को ओपन कर लीजिए, क्योंकि लॉस तो हो ही रहा है आपको, जो डिबेंचर में आपको एक्स्ट्रा पैसा लौटाना है पाँच रुपये, और मैंने कहा था डिस्काउंट भी एक अपने आप में लॉस होता है, तो या तो डिस्काउंट और लॉस दोनों के नाम लिख दीजिए डेबिट में, या केवल लॉस का ही नाम लिख दीजिएगा, डिस्काउंट का अमाउंट उस लॉस में ही इंक्लूड कर दीजिएगा। ठीक है बच्चों, मैं फिलहाल डिस्काउंट को लॉस में ही इंक्लूड कर रहा हूँ और लिख रहा हूँ डेबिट में loss on issue of debentures account debit, और इसमें अमाउंट डाल रहा हूँ हज़ार इंटू पंद्रह, दस डिस्काउंट का और पाँच जो प्रीमियम redemption आपको एक्स्ट्रा देना है पाँच रुपये उसका। ठीक है बच्चों, और एक जो एडिशनल लायबिलिटी आपकी बढ़ रही है प्रीमियम redemption और डिबेंचर, उसे भी क्रेडिट कर दीजिए। यहाँ पर आएगा केवल पाँच रुपये ही, हज़ार इंटू पाँच। आप देखें तो हज़ार इंटू सौ आपने डिबेंचर में डाला है, हज़ार इंटू नाइन्टी आपने यहाँ डाला है, हज़ार इंटू फिफ्टीन आपने यहाँ डाला है। आप देख सकते हैं आपके डेबिट क्रेडिट ऑलरेडी मैच हो जाएगा, एक सौ पाँच, एक सौ पाँच पर डिबेंचर और इंटू थाउजेंड कर देंगे तो डेबिट और क्रेडिट दोनों बराबर हो गए। तो this was your case number five and it's a very important case बच्चों, ध्यान रखिएगा। क्लियर ना बच्चों अच्छी तरह से? अब बात करते हैं इसके थर्ड, सिक्स केस की एंड द लास्ट केस, जहां पर डिबेंचर इशू भी प्रीमियम पे हो रहे हैं और उनको रिडीम भी प्रीमियम पे किया जाएगा। तो बच्चों जब debentures का इशू भी प्रीमियम पे हुआ है और जब उनका redemption भी प्रीमियम पे किया जाएगा, तो ऐसे में एंट्रीज कैसे बनाई जाएंगी, आइए देखते हैं। माना कंपनी ने debentures को एक सौ बीस रुपए का इशू किया, यानी बीस रुपए प्रीमियम पे इशू किया, यानी बीस परसेंट प्रीमियम पे इशू किया। फेस वैल्यू तो है उसकी सौ रुपए ही और लौटाएगी वो सपोज एक सौ दस रुपए। ठीक है, आप इसे redemption या डिस्काउंट मत मान लीजिएगा। आप सोचोगे एक सौ बीस का लिया है, एक सौ दस लौटा रहे हैं, ऐसे तो आपको डिस्काउंट नजर आएगा, लेकिन आपको इन दोनों का आपस में नहीं कंपेयर करना, आपको इसको भी इससे कंपेयर करना है फेस वैल्यू से, इसको भी फेस वैल्यू से ही कंपेयर करना है। तो फेस वैल्यू के हिसाब से आप दस रुपये एक्स्ट्रा लौटा रहे हो तो वो दस रुपये आपका लॉस है, ये बीस रुपये आपका एक तरह से गेन है जो आप एक्स्ट्रा ले रहे हो, जिसको आप सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट में क्रेडिट कर देंगे आगे जाके।
ठीक है, मगर ये केस कहलाएगा इशू एट प्रीमियम, जहाँ पे डिबेंचर इशू प्रीमियम पे हुए हैं और रिडीम भी प्रीमियम पे होंगे। ठीक है, लेकिन पहली एंट्री पे आपका कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उसके अमाउंट पे जरूर फर्क पड़ेगा। तो पहली एंट्री बनेगी bank account debit to debentures application and allotment account. यहां आ जाएगा बच्चों हजार इंटू एक सौ बीस, क्योंकि जो पहली एंट्री होती है वो हमेशा debentures के इशू प्राइस के हिसाब से बनाई जाती है, और डिबेंचर इस बार प्रीमियम पे इशू हो रहे हैं तो उनका इशू प्राइस एक सौ बीस रुपये है। दैट्स वाई बच्चों। अब जब सेकंड एंट्री आप बनाएंगे तो एप्लीकेशन अलॉटमेंट तो एक सौ बीस से डेबिट किया जाएगा, डिबेंचर में सौ रुपये ही जाएंगे, जो एक्स्ट्रा लिया है वो सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व में जाएगा, और जो हमें एक्स्ट्रा दस रुपये पे करने हैं वो प्रीमियम redemption में क्रेडिट कर दिए जाएंगे और लॉस में डेबिट कर दिए जाएंगे। तो एंट्री कुछ ऐसे बनेगी, debentures application and allotment account को डेबिट करिए। एक्स परसेंट का मतलब जितना भी परसेंटेज आपका क्वेश्चन में दे रखा होगा डिबेंचर का वो लिख दीजिएगा, एक्स परसेंट आप लोग मत लिखिएगा। Debentures अकाउंट यहाँ पे तो आप याद रखिएगा हंड्रेड ही जाएगा, ना कम ना ज़्यादा। जो पैसा एक्स्ट्रा लिया था वो सिक्योरिटीज प्रीमियम में क्रेडिट कर दीजिए, जो बीस रुपये आपने एक्स्ट्रा लिए, और डेबिट में लॉस का नाम आएगा, उस वजह से जो आपको दस रुपये एक्स्ट्रा लौटाने पड़ रहे हैं, तो loss on issue of debentures account debit to premium on redemption of debentures account. हजार इंटू दस, जितना एक्स्ट्रा पैसा लौटाना है, एक्स्ट्रा लाइबिलिटी बढ़ रही है उससे, उसके अमाउंट से, और वही हजार इंटू दस यहाँ भी आ जाएगा प्रीमियम redemption में।
ठीक है बच्चों, डिबेंचर हमारी एक नॉन करंट लायबिलिटी है और नॉन करंट लायबिलिटी के अंदर लॉन्ग टर्म बोरिंग के सब हेड के अंदर उसको शो किया जाता है। और जो प्रीमियम redemption है उसको भी हम नॉन करंट लायबिलिटी के अंदर ही शो करते हैं और उसका सब हेड होता है अदर नॉन करंट लायबिलिटीज। ठीक है बच्चों, और जिस ईयर डिबेंचर का redemption होना होता है उस year debenture non current liabilities से करंट लायबिलिटीज में ट्रांसफर कर दिए जाते हैं और उनका सब हेड भी लॉन्ग टर्म बोरिंग से हटकर शॉर्ट टर्म बोरिंग में बन जाता है। ऐसे ही जिस साल आपको प्रीमियम redemption पे करना होता है उस साल उसको करंट लायबिलिटी में ट्रांसफर कर दिया जाता है as a head in the heading और सब हेड उसका बन जाता है other current other non current liabilities से अदर करंट लायबिलिटीज। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से हमने ये छह केसेस डिस्कस करे of the issue of debentures with terms of their redemption. And मुझे उम्मीद है कि आपको ये केसेस अच्छी तरह से समझ में आएंगे बच्चों। तसल्ली से देखिएगा, समझिएगा और फिर बाद में बुक के क्वेश्चन भी करके देख सकते हैं और आपके जो भी सैम्पल पेपर से जुड़े हुए क्वेश्चंस हैं related to this particular topic आप उसे आसानी से कर पाएंगे। Thank you बच्चों।